Financial Accounting Lecture No. 10 Bank Reconciliation इस वीडियो में हम देखेंगे Bank Reconciliation हम क्यों बनाते हैं Cash Book & Pass Book Understanding हमारे Cash Book में Bank का Balance और Bank Statement के Balances में क्यों फरक आता है Bank Reconciliation बनाने की Guide Sheet और फिर हम Guide Sheet की मदद से बनाएंगे Bank Reconciliation हमारे पास जो Cash Book होती है उसमें Bank का कॉलम होता है उस कॉलम में हम Bank Transaction का Record रखते हैं इसलिए अगर कहा जाए कि Cash Book का Balance 5000 है तो मतलब यह होगा कि Cash Book में हमने जो Bank की Transactions Record की है उनका Balance है 5000 Pass Book का मतलब और ऐसी बुक जो एक दूसरे के दरमियान पास की जाए या एक दूसरे को दी जाए यहां इसका मतलब है ऐसी बुक जो Bank अपने Account Holder के Deposits यानि जो भी पैसा जमा कराया गया और विट्रॉल्स यानि जितना पैसा निकाला गया इन दोनों चीजों का Record रखता है लेकिन आजकल पास बुक का इस्तेमाल ना होने के बराबर है क्योंके अब आप अराम से Online Banking के जरिए बासानी अपने Account की डेटेल कम्प्यूटर या मुबाइल पर Online देख सकते हैं अक्सर स्टूरिंट्स का ये सवाल होता है कि बेंग हमारा Account क्रेडिट क्यों करता है जबके हम जब बेंग को Increase करते हैं तो डेविट करते हैं तो इसका जवाब ये है कि हमारे लिए बेंग Asset होता है जबके बेंग के लिए हमारा Account एक लाइबलिटी है क्योंके हम बेंग के पास अपना पेसा अमानत के तोर पर रखवाते हैं जो के बेंग को हमें वापस देना होता है यानि हमारा पेसा बेंग के उपर एक लाइबलिटी है बेंग Reconciliation की ज़रूरत हमारे पास यहां दो एहम वज़ा है बेंग Reconciliation बनाने की नमबर वन इससे हमें उन वज़ुहात का पते चलता है जिनके वज़ासे हमारे बैलन्स और बेंग के बैलन्स में फरक आता है और अगर कोई गलती हुई हो तो उसे बरवक्त ठीक किया जा सके नमबर टू इससे हमें पते चलता है कि किसी कस्टुमर का चेक बाउंस तो नहीं हुआ या कोई चेक चोरी तो नहीं हुआ या कंपनी में कोई फ्रोड तो नहीं हो रहा यह हमारे पास केश बुक के डेबिट और क्रेडिट कॉलम्स है और यह है बेंग स्टेटमेंट यहां यह अमाउंट फूर्टीन हंडेड हमारे पास शो हो रहा है पर यह अमाउंट बेंग में कहीं भी नजर नहीं आ रहा इसका मतलब यह है कि हमने जब बेंग में S.S.S.N. का चेक डिपोजिट करवाने बहजा तो अपने पास रिकोर्ट कर लिया था पर यह चेक बेंग वालों ने हमारे अकाउंट में क्रेडिट नहीं किया इसी तरह यह 100 डॉलर का चेक हमने M.T.N. को इशू किया था पर अब तक बेंग में प्रेजन नहीं किया गया केश निकालने के लिए बेंग स्टेटमेंट में भी यहां दो इंट्रीज ऐसी हैं जो हमारी नॉलिज में नहीं है सर्विस चार्जिस और रेंड की आर्टो पेर्मेंट यह बात हमें तब ही पते चलेगी जब हम बेंग रिकंसिलेशन बनाएंगे तो हम इन वजुहात को दो केटिगरीज में ले सकते हैं नमबर वन टाइम डिफरेंस नमबर टू इन्फरमेशन डिफरेंस जैसा कि अभी हमने देखा था कि हम तो जैसे ही चेक बेंग भेशते हैं अपने पास नोट कर लेते हैं पर बेंग कभी कभी उसे रिकोर्ड करने के लिए थोड़ा वक लेता है इन्फरमेशन डिफरेंस इसमें डाइरिक डिफोजिट्स, पैमिंट्स, चार्जिस, इंटरस्ट या एरर्स हो सकते हैं अब हम देखेंगे बेंग रिकंसिलेशन की गाइड़ शीट जिसकी मदद से आप बहासानी बेंग रिकंसिलेशन बना सकते हैं आपको कोई चीज याद करने की जरूरत नहीं बस इस शीट की मदद से क्विस्टिन की प्रेक्टिस करें आपका जब कॉंसेट क्लियर हो जाएगा तो फिर इस गाइड़ शीट की भी जरूरत नहीं होगी इस शीट में बेंग स्टेटमेंट यानि पास बुक के हवाले से दिया गया है जो चीज़ें आपको पास बुक में एड़ या लेस करनी है यहां यह तमाम वजुहाद चेक की देर से डिपोजिट की है जब आपने चेक इशू किया था तो अपने पास लिख लिया था पर बेंग ने अब तक आपका अकाउंट क्रेडिट नहीं किया अनकिलियर्ट का मतलब होता है आपने अपने बेंग में किसी और बेंग का चेक डिपोजिट करवाया जो कि किलियर होने के बाद बेंग रिकोड करता है लास्ट डे डिपोजिट या लेड डिपोजिट चेक का मतलब है मन की आखरी तारीख को जमा करवाया गया चेक तो अगर बेंग ने उसे next day record किया तो आपको ये amount इस मन बेंग statement में नहीं मिलेगा चेक्स आपने तो deposit किये थे पर बेंग statement में show नहीं हो रहे जिसके वज़ा unclear checks भी हो सकते हैं और let deposit भी deposit in transit का मतलब होता है कि deposit अभी रास्ते में है और bank reconciliation में मतलब होता है कि अभी bank ने इसे record नहीं किया और सबसे आखर में है errors जिनकी वैसे bank balance में कमी हो गई हो तो अब हम उतना amount 8 कर लेंगे ताकि balances बराबर हो जाएं अगर ये वज़ुहाद दी गई हो तो bank से amount less होगा इन तीनों का मतलब सेम है चेक आपने issue कर दिया किसी payment के लिए पर अब तक bank से वो amount निकाला नहीं गया unprecedented का मतलब है cash निकालने के लिए present नहीं किया outstanding का मतलब होता है कि amount अभी अदा करना बाकी है bank को हमारे check के against check issue तो किया पर bank statement में show नहीं हो रहा यानि अभी payment नहीं की गई इन तीनों वज़ोहाद पर हम bank balance से amount less इसलिए कर देते हैं क्योंकि आज नहीं तो कल हमारा balance इन payments के वज़ए से तो कम हो ही जाएगा और जब checks issue किये थे तो हमने अपने पास से भी bank को कम कर लिया था आखिर में है errors जिसकी वज़ए से bank का balance increase हो गया था इस sheet में cash book के हवाले से reasons दी गई हैं जिनकी वज़ए से हम cash book से amounts को plus या minus कर देंगे इन दोनों columns में receipts और payments हैं जो के bank ने direct वसूल या अदा की हैं और जिनकी वज़ए से हमारा account का balance कम या ज्यादा हुआ पर हमें पता जब चला जब हमने bank statement देखी अब हम इन्हें अपनी cash book में add या less कर लेंगे और आखिर में errors हैं जिनकी वज़ए से अगर कम हुआ था balance तो add करेंगे और अगर बढ़ा था तो less अब हम इन दोनों sheets के मदद से bank reconciliation बनाएंगे ये questions हमें solve करना है इसमें सबसे पहले जुलाई 31st के balances दिये गए है और उसके बाद information दी गई है जिसकी वज़से इन दोनों balances में फरक है हम guide sheets की मदद से अब इन reasons पे सबसे पहले निशानी लाएंगे के कौन सा amount rate करना है और कौन सा less सबसे पहली reason है के ये दो checks out standing है तो यहां guide sheet के हिसाब से ये amount bank statement से less होंगे तो हमने question में निशानी के तोर पर rate P भी लिखा यानि ये amounts pass book से less होंगे इसके बाद third में check number 5386-2000 dollar bank ने तो आपके account से ठीक remove किये पर हमने गलती से 10760 minus करे guide sheet के हिसाब से ये ऐसा error है जिसकी विएसे cash book का balance increase है 240 से लिहाज़ा ये 240 company के book से minus होंगे तो हमने यहां लगाया rate में CB यानि cash book क्योंके cash book से ये amount less करना है next में कहा गया है कि 34,300 bank के arts खतम होने के बाद पहुंचे जिसकी विएसे ये bank statement में नहीं आ सके लेकिन company के record में मुझूद है इसका मतलब है कि ये late deposit है जिसे हम bank में add करते हैं तो add की निशानी हमने green से लगाई TB यानि pass book में ये amount add होगा इसके बाद number 5 में एक error पता चला है एक चेक जो के हमारे account से minus कर दिया गया वो किसी और customer के account से minus करना था और amount है 320 ये एक error है जिसके वैसे हमारा bank balance कम हो गया 320 से तो अब हम इसे ठीक करने के लिए add करेंगे pass book में तो हमने यहां लिखा PB green में number 6 में bank ने 60,000 charges वसूल किये हैं और 1800 interest भी लेकिन ये चीज company के record में नहीं तो यहां ये दोनों चीज़े हैं पहली collection और दूसरा interest और इसे cash book में 8 के जाएगा तो हम green में इसके साथ CB लिख लेते हैं इसके बाद number 7 में bank ने बताया कि 2200 का हमारा एक customer का check insufficient fund की वज़ासे वापस आ गया यानि जो payment हमें अपने customer से लेनी थी वो हमारे account में deposit नहीं हो सकी तो हम इस check को अपने पास से less करेंगे क्योंकि जब हमने इस check को deposit करने के लिए bank भेजा था तो अपने पास 8 कर लिया था अब जबके payment bank में जमा नहीं हो सकी तो हम भी अपने पास से इसे less कर लेंगे जो check payment deposit हुए बगेर हमारे पास वापस आ जाए तो ऐसे check को dishonored check कहा जाता है जो के हम less करते हैं cash book से तो हम यहां rate cb लगा लेंगे next में bank में service charges 80 dollar काट लिये हैं जो के हमारे record में नहीं यहां charges cash book से less होंगे तो हमने number 8 के साथ cb rate में लिख लिया अब हम बनाते हैं bank reconciliation यह format है headings के बाद हमारे पास 3 columns हैं पहला amounts को plus minus करने के लिए दूसरा column है cash book और तीसरा pass book का सबसे पहले लिखेंगे balances हमारे पास balance है 32,760 और bank statement में balance है 77,040 तो यह इस तरह सबसे पहले आए इसके बाद जो amounts cash book में add होंगे वो एक साथ लिख लिएंगे यहां cash book में 60,000 और 1,800 add हो रहे हैं तो यह इस तरह आए और इनका total हमने cash book के column में लिख लिया इसके बाद cash book से less हो रहा है 240, 2200 और 80 तो यहां यह तीनो amounts इस तरह आए और इन तीनों का total हमने cash book के column में लिख लिया इसके बाद जो amount pass book में add हो रहे हैं वो लिखेंगे PB green में लिखा है 34,300 और 320 के साथ तो यह आए इस तरह और इनका total हमने pass book के column में लिखा इसके बाद यह दो amount pass book में से less किये जाएंगे तो हमने इस तरह लिखा इन दोनो amounts को इनके check number के साथ और इनका total हमने pass book के column में लिख लिया और जब इन columns के total करेंगे तो दोनों तरफ आएगा 92,040 जिसका मतलब है bank reconciliation बिलकुल ठीक बनी है अब हम देखते हैं journal entries journal entries में हम सिर्फ उन चीज़ों को record करते हैं जो हमारी cash book में aid या less हुई हैं pass book वाली चीज़े bank खुद देख लेगा तो हमने bank को debit किया उन amount से जो हमने aid किये थे और उन amount से bank को credit किया जो हमने less किये थे यहां यह topic हुआ खत्म next video तक के लिए good bye